जाहें दोस्तों, ये मनपी डेरी है, पतेगर साब में गाउंचुन्नी, महाराष्टर से हैं परशुपाल जो इनके पास आये हैं और पड़े लिखे हैं, तो आपको समझाने की कोशिश करेंगे, कि किस तरीके की गाये खरीजनी चाहिए और कैसे? महाराष्टर के विसी गाउं से हूँ, अधिवासी अरिया है हमारा, नान्देट डिस्टिक्स में, पहलवान हो? पहलवान नहीं हूँ, पैसे सरकारी नोकर हूँ, पुलिस में काम करता हूँ, पुलिस में? लेकिन अपना खेत में, पुलिस वाल दो डराते हैं बहुत हैं, अपने पिताजी फार्मर है, अपने काम के आइमियत है, कितनी खेती हैं? यह साथ टेकर्ड तक है, कितना पड़े हैं? मैं तो हूँ, बारावी पास पड़ा हूँ, तो कितनी पे मिलती हैं? पे तो अभी महाराष्टर पूलिस में है, पचास हजार के लगबक तो फिर यह ग ग्रेजुएशन पड़े है, लेकिन लॉकडाउन में, लॉकडाउन के वज़े से उनको जॉब नहीं मिलीती, ऐसे बहुत बच्चे हैं जो हमारे ग्रेजुएशन पड़ाई करके भी उनको जॉब नहीं अभी लॉकडाउन के बाद में, तो फिर कुछ ना कुछ खेती के सा साथ में कुछ धंदा कर ले इसा हो जाएगा कि अभी मेरे साथ पहले तो एक भेंस थी लेकिन हमने दीरे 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 एक-दो एक-दो करके अभी 10-15 भेंस है चार-पांच गाह है हमने बहुत रिसर्च करने के बाद में पता चला कि दो बंदे अच्छे मनफृत और गुरुपृत काहे से सर्च किया अभी सोशल मीडिया में जैसा यूटूब है वैसे आपके भी चैनल हमने बहुत वीडियो देखे हैं पर विपर इतना डर लगथ है कि इतना महराश्टरा कहा और पंजाब कहा पर यतना लंबा कि इन पर भुरुसा कैसा करना वो भी सबको एक-प्रॉबलिम लगता है कि यह बहुत नमबाने के बाद में अगर पशुपालग पाशुपालक कैर भी उनको पनको अक्षा पशु पर आज जाके एक साल के बाद में हमको इदर आना पॉसिबल हुआ है पहली बार नहीं पहली बार यह जो गाय गुवाई कितने की देन को कितना दूद एने वाली दूद दूद आने वाली दूद रखे लिए ज़िए ब्याट दूसरे में उसने बचा दिया हो उन्य पचासी यह कितनी महंगी है क्यों बॉटी स्क्टे अच्छा इस प्चीं तक जाएकि और अभी 5 रो जुआ इसको गई को दो टैम मिल्किंग करके तो जो इनों की एक्वेरमेंट थी जे बोर्रे से मुझे भी 32 लीटर तक ही लेनी है उससे उपर नहीं लेनी है है पिछाटी बाट लेते हैं। तो फिर दूद में काट लेते हैं। नहीं हतसा है इसका सर जी 55 रूपे लिया है। 65,000 रुपे में इसके नीचे बच्छडा है ब्याई हुई है हमको जैसा थोड़ा सा वाइट कलर में दूद चाहिए था तो इसका वाइट कलर दूद है और फैट जादा है कितना दूद है इसका हमने नो नो लिटर चुवाई करके लिए तीन टाइम लिया है तो वो तो ने न पैंन सट इजार पांसी प्यां था यह तो चार दा थे दूसरे बैत में बोलकि दिया वह एक विनोद गाएक बाट तो उतने हमको फोन करके बताया किता हमने करता गी वो पैसे डाले साथ जार रुपया लॉगड़न में पता हमको एक मिना ता गाई नहीं बेजी किसे नहीं किसी तुम हो तो हम ने इस से बोला मैं कि गाधी देमी होगी तुमने एक जाय के लिए पैसे दिये वह गाए तो एक जाय के लिए लाँ आनी नही below तो जिसने विए किया तो उसकी मजबूरी होगा वो समझेगा आपने आप जी देख कर ने वो समझ भी जाएगा एक मिना नहीं भेजी लॉग्डॉन में गार बपारी कमा रहे थे तो गाड़ी बनने ही रही होगी तो उसकी गाय जाने किस दूसरे के साथ में हम ने उनसे बात पर चाहा जाता है तो इतना जादा तो खोड़ा जाता निविकाय तो लेज़ी नहीं हाँ एक मिने बाड़ा जाना होता है जाए जैसे माराष्ट रहे एक गाय निफेज बाएगा दर ना दो जाएगे अच्छा उसमें कम से कम छे साथ गाय जाएगी तभी बाड़ा है कि बाड़ए को इन शारी आट ड़ियो भी अृंको कि दूद का काम test थोड़ा वेद्ध की जिए जी नहीं पड़तीयम थोड़एगे जी तुमने दी नई पड़गे है और सब्सको बाड़ी ए त्रेगनेट वि नहीं गर ब्यागी मेरी है ≰ज équलां कि यह तोड़गीork तो क्या दाम लगाया फे इसका दाम हमने 91 रुपे लगाया है नाइंटी वन थाउजन यह तीज ते कह रहे हैं तीज दे देगी तो हमको पचीस की आशा है और इसका दूद जैसे हमारे एरिया में उसका वाइड दूद की रिक्वाइर्मेंट है एचेफ प्योड एचेफ में ब्रीड के कैसा उसका यह लोईश दूद रहता है हमारे इदर एलोईश दूद का उतना वैलू नहीं है तो जो वाइड दूद वाली है जिसके नीचे वाइड है हमने चुवाई करके वाइड दूद पी के भी देखा है तो जिसका दूद अब उनकी मर्जी जो बच्चे बच्चे पढ़ेंगे पॉल्टिशन जो है ना वो दुबाव डालके गलत काम करवा लेते हैं तुम लोग अफसर लोग दुबाव में आ जाते हैं नहीं ऐसा कोई ने जब अच्छा इमानदार इसे काम करना हो तो कोई दबाव का उतना प्र अब यह पीसरा जगत अब तो चार साल एक जगे काट देते हैं पान सल बड़ी है फिर तो इमानदार हो और सच कर रहा है इसके पीछे तो बात देख नहीं यह बिमार सी गाय कितने पैसे लिए हो इसकी बिमार ने इसके मेरे पास बच्चड़ी जी इसी ने तोड़ा साना क पाल ने बच्च्री तकरीवर मेरे खाल है चार-पांच के नीचे बच्री तो वह महगी पढ़ेगी पाल ने इससे दुगाय लेना बड़ी है ने सार जी बताओ कह बात है पांच-चार बच्री जो पालेगा ना कसान और तो अच्छा रहता है तो क्रोस में ना इक रहता है जो हमारे इधर दूसरा बंदा है राजेंदर मांडे बोलके उसने कम से कम एक साल में चार-पांच बार आके यहां से गाय लेके गया पिर हम उनके घर गए नासिक इनके पास से जो गाय वहां है हमने देखा वहां पर उनके घर में कि गाय कैसी है दूद कीतना देए उसके बाद जाकर मैं अकेला भी हिमत नहीं कर पा रहा था यहां तक आने का फिर वहां जाने के बाद पता चला कि बबाद चलो ठीक है उसने कहने के बाद नहीं आया हमने परक लिया कि उसके पास जो गाय इन्होंने भेजी थी वह लेकर आया था चार-पांच बार साल में वहां बाद हमने गाय देखा असल में कि वह गाय है अच्छी दूद निकालते समय उसके घर में रुके थे हम दो दिन तभी थोड़ा हमको भरुसा आ गया कि चलो बबाद अब इसने भरुसे से लिए गड़बर तो नहीं करेंगा साथ जी आगे भी नहीं करी कभी आई आपको प् मैंने उसी दोज बोल दिया लोगी मेरी करेंटी है तो फेर भी नों कोई करता है हम आरी तसली होनी देख वो तो मारा दोस्त पट्याला में बहुत भी बनी करता वह नहीं जी उसके बाद बेजा उनको यह तो अपने अप चाल जेंगे जी तो यह कितना दूद देदेगी फ सतर की हां सतर की लिए है हमको इसने अठारा बीस लीटर का बोला है दो टाइम चुवाई चालू है भी कल से छे साथ-छे साथ-छे सत लीटर दे रहे ही दो तुमने भाव से दी दो मेंगी दी मेंगी निसा जी उन्हों करना मौनिस्ट इसाफ से जो अपने ऐर शेर गया दे जाधा तर गाय की बैई हुई लिए उनका दूद निकाल कर भी लिए हमने अच्छा आशा हां तो टेन टाइम के मेरे पास वीडियो भी है मैंने लाइव वीडियो में निकाला है मेरे इंस्टापे मेने तो मेरे से जुतना दूद निकाला यह वो उसको स्कीप नहीं वीडियो को जो निकाला है वो काउंट किया है प्रॉपरली नौ लिटर यह लिए अगली आगई है तो तो हम जितने लोग हमसे वीडियो बनवाते हैं न हम उसे कहते हैं कि वहां चलके दिखाओ तो उसमें जो तो है मन का जिनका काला बुद जाते हैं तुमारे अब बाकी सब लोग धुकर दोतीन लोग ले जा चुके हैं तो जो साब मन उगा वो लेके जाएगा ने वहां जाके दिखाएंगे तो कुम्स पर जाता है वह बिलकुल बादा कि तुमने सच काम किया है अगर नहीं दिखा जूटों में किन्ती होगी नहीं कोई बात नीचलेंगे हम कितने कि आप पहली वरे गये दूसरी वर गये मेर खयाद में तिसरी वर झारह है तो दो साल पे जारहे है अब दूसरी वर हम चलेंगे आपके साथ जाएंगे पके लिए कि तब तक बुतानी क्या हो गाओ गार चलतार एंटे कियो जाने दर्वर कियो कुछ अब लोग बूली यहाते दर्टी दर्टी हम तो दर्टी नहीं जाएंगे अच्छा चलो अब यह विवाद गौर रखना जो वहां देख हम यह हम लोग कहते है न तो खर्चा होता है वह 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 खर्चा नहीं देंगे लोग तो वैसे कहेंगे चलो फरी में बन जाएक इस तरह से तो उसको तो देना कि तुमारे काम की पार्दिष्टा वहां दिखाई देती है तुमारे पास गाई भीजी मिल्किंग करवा के देखेंगे तब बताएंगे इनके पास से आई थी सही है अब यह दो डरते हैं इस जाना था इस वार मैं पहली ही भूला थोड़ा सा लिख के देदो ना जट चने क्या लगता आपको को नहीं में दोस्त है दोस्त है एक गाउं के नजिक के पांच करम टर्गा पर किस चीज से आई और टरेंस है अच्छा कितना कराय लगा किरा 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 करिभान 12 रुपर लगई यहां कितने गाय लिया पर मैं 4 गाय लिया 2-21 शे पश बश्वली है कितने जो ब्याए हुए हैं तो रास्ते में गड़ बुरतों नहीं करेंगे, दो जार किलोमेटर है, तकर गिरबन उसका ध्यान देना बढ़ेंगा, संभाल के लेना पढ़ेंगा, तकर जाएंगा, खुद ही जाओगे, पीछे बैठके जाएंगे, यहाँ आगे, आगे पीछे कुछ आगे बैठके जाएंगे, तो पीछे कैसे देखोंगे, देखना पड़ेंगा, उतरना पड़ेंगा, चार गंडे जाले के बाद, तो पीछे बैठके जाना चाहिएंगे, यह जो गाय गुमाई है, कि क्या दम लगाया आप में इसको, तकर बना 80-50, 29, जैसा, इसका कितना ल और यह जो आप आने बाली अकेली गाय जाहिए, गेली गाय जाई है, तो मारा कितना दास एज दो यह जाएंगे, कैसे कम हो जाएगा, होता क्यों नहीं होता साजी, अच्छा दोध है क्या खिलाना चाहिए गाय को, दूध के लिए जाए बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के जो प्रोसेसिंग चलता वो इदेना चाहिए जैसे फीड होगी अपना मोर्गास हो गया है इनों की बाशा में बोल्ड देखेंगे शाहि लिव गएरा इस जो अभी मौसम चलता थोड़ा सा करमी में इसमें गाय का दूद थोड़ा कमें लेना चाहिए जिए जो वीकनेस जाद दूद बढ़ा दिया जी अच्छा तीस लीटर दूद कर दिया उसके लिए तीस बगतिस लीटर पर उसने एक मीन दूद दिया मेरे पास जी उसके बाद वो त्रूंत तुबहे काई जी सोला लीटर पर वो क्यों वो सर जी बताओं के दलिया होता जो गर्म होता है इसलिए अच्छा जी फिर उसका बंद करा मैंने उसको भी बीस लीटर के उपरी ठहराई जी ज्यादा ख्राक भी देना चाहिए जी मतलब तुम पंदा लीटर बाली को बीस पे ले जाओगे बीस बाली को पचीश पे ले ले जा सकते जी गाय को जितना मर्जी खीच लो मौसम के हसा पचास बाली असी में कैसे करते थे सार जी दाम बताओं क्या बाता जी जैसी गाय होगी तरकीव होगी तुम्हर पस जैसा दाम मैं बताता हूं आपको जी अभी दूद ये बढ़ाकर किसी को दखाएंगे जी उसका दाम तो फे लगेगा में तो करनी पड़े जी साठ वाली करते ही नहीं हम लिए तो जिससे ली हमने उसने हमको तो पूरे गैरंटी के साथ 20 लीटर बोला है लेकिन यह अब उसको बैने में 4-5 दीन ताइम है हमारी उससे एक्सपेक्टेशन हे कि 16 लिटर अगर मिल जाए तो बहुत अच्छी दोगे तो बहुत जाए तो बहुत मैं को सी हे बैद तो दूसरी है मालिक ने उसके तीसरी पर एक अधी रहा है तो 20 लीटर बता रहा है और गैर गैरन्टे के साथ में फोन नंबर दिया वोला नहीं दिया तो आप फोन करो इसमें लीटर की साब से पैसा माइनस को किया दाम लगाया इसका हमने सबसे बढ़ ए अगर जितना लेटर कम होगा उसके हिसाब से हम पैसा भी कम करने के लिए तयार है अगर बीस लिटर नहीं दिया तो मुझे नहीं लगता है बीस लिटर देगी पर फंद्रा सो लेटर दो टाइम का तो देगी तो आज भी विश्वास वाला है ऐसे कम कर देगा अगर नहीं देगी तो बहुत अच्छी है तो दूसरी बात है हम जहां से तीन दिन पहले इनके साथ आये थे तो यह हमको स्टेशन पे लेने का आगे वहां तक और हमको इस उन्होंने खुद के घर में रखा तीन दिन से हम ल है इनको घुमाने के लिए फले उसका थोड़ा बहुत इनोंने पैसा लिया नहीं है इसा नहीं गाड़ी का डिजल का बाकी रहना खाना सब उनका ही है देखो वो पैसा देना फार्ज भी बनता है नहीं ने दिया हमने क्योंकि अगर यह अपने बासे देंगे तो उधर पहने का तीन दिन का कम से कम पर डे 2 अदमी का 4-5 थाजार उपए फकड़ गे ख़ाने का पैसा है उन्होंने खुट के घर पे खाना के लिए तो दो हजार उपे कमिशन इनोंने मांग के लिए है अब इस बात की पर्मानिकता के लिए हम आपके पास आएंगे जूर यह नही इस प्रोग्राम की पेशकारी के पीछे हमारा एक ही मकसद है वो है किसानों और पशुपालकों की आर्थिक दशा में सुधार लाना किसान हित सरकारी और गैर सरकारी योजनाओं की जानकारी देना और किसानों को जागरू करना हमारे कसान भाई और पशुपालक भाई किसी तरह की खाद समिग्री जब पशुदन की अगर खरीद करते हैं जब बिक्री करते हैं तो उनको ये पूरी साफ़दानी पूरग करना चाहिए किसी तरह की खीद फरोखत सबंदी या किसी परकार की विवादम से हमारा कोई सबन रही है और ना ही हम किसी तरह की जिमेदारी लेते हैं धन्यवाद